उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की तैयारी कर रहे समस्त अभ्यर्थियों को मैं आलोक कुमार DRISHTI टीम की तरफ से हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। डियर फ्रेंड्स, पिछले सेशन में हम लोगों ने 2016 में उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए प्रश्नों के एक भाग को आपके समक्ष प्रस्तुत किया था। 2016 में भारतीय राज्य व्यवस्था से पूछे जाने वाले प्रश्नों को हमने दो भागों में बांटा था। उसके एक भाग पर हमने चर्चा कर ली थी और दूसरे भाग पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। एक भाग में हमने 10 प्रश्नों को रखा था, दूसरे भाग में आज पुनः हम 10 प्रश्नों को रखेंगे। तो आइए 2016 में भारतीय राज्य व्यवस्था खंड से पूछे गए प्रश्नों के विश्लेषण को आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करूं। दोस्तों, सिर्फ उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ही नहीं बल्कि संघ लोक सेवा आयोग या किसी भी अन्य राज्य लोक सेवा आयोग की तैयारी के संदर्भ में यह आवश्यक है, कम से कम भारतीय राज्य व्यवस्था खंड वाले सेक्शन में, क्योंकि भारतीय राज्य व्यवस्था एक टेक्निकल पेपर है, एक कॉन्सेप्चुअल पेपर है। ठीक है, fact and figures general studies के किसी भी सेक्शन में एक इंपॉर्टेंट डायमेंशंस होते हैं, लेकिन पॉलिटी के संदर्भ विशेष में यदि टेक्निकल एस्पेक्ट आपका क्लियर हो तो आपको इस संदर्भ में कहीं किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। एक बार आपने एनसीईआरटी से विशेष करके नाइन्थ टू ट्वेल्थ या अलेवेंथ ट्वेल्थ डायरेक्टली भी पढ़ सकते हैं, उसको आपने पढ़ा। DRISHTI का बुकलेट यदि आप पढ़ते हैं तो प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ मुख्य परीक्षा की आवश्यकताओं को भी एक साथ ही आप एड्रेस कर पाएंगे। यद्यपि आप सभी छात्रों में लक्ष्मीकांत भारतीय राज्य व्यवस्था वाली जो पुस्तक है वह काफी लोकप्रिय है, लेकिन आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि यह प्रारंभिक परीक्षा के लिए तो बिल्कुल ही उत्कृष्ट पुस्तक है, नो डाउट अबाउट it, लेकिन मुख्य परीक्षा के संदर्भ विशेष में विश्लेषणात्मक पक्ष इसमें पूरे नहीं किए गए हैं। इसलिए उत्तराखंड या किसी भी अन्य राज्य लोक सेवा आयोग या संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्नों के उच्च स्तरीय विश्लेषणात्मक क्षमता को विकसित करने के लिए ही हमने सीधे सीधे ये आप लोगों को सजेस्ट किया कि एनसीईआरटी के बाद डायरेक्टली DRISHTI का indian polity का बुकलेट पढ़ लें, जो प्रारंभिक परीक्षा के साथ साथ मुख्य परीक्षा की आवश्यकताओं को भी अच्छे तरीके से एड्रेस करेगा।
एक बार पढ़ लेने के पश्चात आपका फोकस रिवीजन पर होना चाहिए और रिवीजन दो प्रकार से किया जा सकता है। पहला, प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए प्रश्नों, न सिर्फ उत्तराखंड बल्कि अन्य राज्यों या संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों को आप देखेंगे और यह समझने का प्रयास करेंगे कि प्रश्नों की प्रकृति और प्रवृत्ति क्या है, फोकस्ड एरिया क्या है। आप जब इस प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं तो आप किन प्रकार की गलतियां कर रहे हैं, उसको एनालाइज करना और अकॉर्डिंगली अपने आप को रेक्टिफाई करना, करेक्ट करना, और साथ-साथ करंट अफेयर्स में जो भी इशूज, जैसे मान लीजिए कि राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग या अनुसूचित जाति जनजाति आयोग या वित्त आयोग से संबंधित जब भी कोई भी डिस्कशंस आपके सामने आता है तो उससे संबंधित जो मूलभूत प्रावधान है उसको आप याद करने का प्रयास करेंगे और यदि कोई पक्ष याद नहीं आ रहा है तो उसको रिवाइज करने का प्रयास करेंगे। एक इंजीनियर जिस प्रकार पहले यह चेक करता है कि किसी भी उपकरण में कहां पर क्या खराबी है और फिर उसको रेक्टिफाई करता है, उसको करेक्ट करता है, उसी तरह से एक छात्र को यह पता होना चाहिए कि वह किस प्रकार की गलतियां कर रहा है, किस सेक्शन में, किस टॉपिक में किस तरह की गलतियां की जा रही हैं और उन गलतियों को रेक्टिफाई कैसे किया जा सकता है। इस तरीके से थोड़ा टेक्निकल स्टडी की ओर यदि आप आगे बढ़ेंगे तो निश्चित रूप से मेरा पूरा विश्वास है, क्योंकि आपके अंदर योग्यता, क्षमता व प्रतिभा की कमी नहीं है, लेकिन दिशा या मार्गदर्शन के स्तर पर आपको काफी कुछ करने की जरूरत है। और थोड़ा टेक्निकली कहते हैं ना कि लेबोरियस होना एक बात है और स्मार्ट लेबर, इंटेलिजेंट लेबर एक दूसरी बात है। आपको लेबोरियस तो होना ही होना है, लेकिन यह लेबर स्मार्ट और इंटेलिजेंट हो तो आपके प्रिपरेशन में चार चांद लग जाएंगे और आप तेज गति से अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में अग्रसर होंगे और सफल होंगे। और मैं कभी भी सिर्फ आपके सफलता की बातें नहीं करता, ना ही सपने देखता हूं, बल्कि मैं आपके टॉप करने की बातें करता हूं। और मुझे पता है कि यदि आप ईमानदारी पूर्वक नियमित रूप में यदि आप प्रयास करेंगे तो निश्चित तौर पर आप सफल होंगे। मुझे आपकी सफलता में कोई संशय नहीं है। हां, अपने आप में, अपनी योग्यताओं में अपने विश्वास को बनाकर रखिए। यह विश्वास बहुत बड़ी चीज है।
एक लक्ष्य रखिए और अनुशासित और नियमित तरीके से उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सतत प्रयास करें, निश्चित तौर पर वह लक्ष्य प्राप्त होगा। आइए आज जो 10 प्रश्न हैं 2016 में पूछे जाने, पूछे गए 10 प्रश्न भाग 2 के अंतर्गत, उसका पहला प्रश्न आपके समक्ष ये रहा। संविधान के किस अनुच्छेद, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा पृथक अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन किया गया? तो देखिए, आप जानते हैं कि नवासीवें संविधान संशोधन द्वारा 89th amendment के माध्यम से 2003 में आर्टिकल 338 ए के अंतर्गत अनुसूचित जनजाति आयोग बनाया गया था, अलग से पृथक रूप में, क्योंकि पहले अनुच्छेद 338 के अंतर्गत ही अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग हुआ करता था। तो अब नवासीवें संविधान संशोधन के पश्चात अनुच्छेद 338 अनुसूचित जाति आयोग बन गया, शेड्यूल कास्ट कमीशन अनुसूचित जाति आयोग बन गया और यह अनुसूचित जनजाति आयोग बन गया, शेड्यूल ट्राइब कमीशन। अनुच्छेद 340 पिछड़े वर्गों की दशाओं की जांच के लिए या अन्वेषण के लिए राष्ट्रपति द्वारा एक आयोग के नियुक्त किए जाने की चर्चा करता है। अर्थात पिछड़े वर्गों की दशाओं के अन्वेषण के लिए राष्ट्रपति द्वारा एक आयोग बनाए जाने का प्रावधान करता है। अनुच्छेद 337 एंग्लो इंडियन से संबंधित है। यह एंग्लो इंडियन के लिए शैक्षिक अनुदान का प्रावधान करता है, educational grants in aid. Dear friends, strategy ये है, रणनीति ये है कि जब भी प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को आप सॉल्व करते तो आपको सिर्फ उसके सही उत्तर की ही तलाश नहीं करनी है, बल्कि आपको चारों ऑप्शन में जो भी अन्य जानकारियां दी गई हैं उनके संबंध में, उनके आसपास में सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट एंड फिगर्स को, इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स को, इंपॉर्टेंट फेसेट्स को, अर्थात महत्वपूर्ण पहलुओं को एक साथ तैयार करने की आवश्यकता है। इसके आसपास भी यदि कोई महत्वपूर्ण बात है, जैसे इसके आसपास एक महत्वपूर्ण बात है आर्टिकल 338 बी, ये ए है, ए में एसटी कमीशन है। आर्टिकल 338 बी आप सभी लोगों को पता है कि 102वें संविधान संशोधन 102nd अमेंडमेंट के माध्यम से राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया है। तो ये राष्ट्रीय बैकवर्ड कमीशन है और ये 102 में संशोधन द्वारा बनाया गया है। यदि मैं थोड़ा इंग्लिश में भी प्रश्न को देखूं ताकि इंग्लिश मीडियम के जो हमारे बच्चे हैं वो भी इसका बेनिफिट ले सकें, तो under which article of the constitution the separate scheduled tribe commission was established. तो आप जानते हैं by 89th amendment of the constitution 2003, scheduled caste and scheduled tribe commission separated, bifurcated. Now Article 338 describes about scheduled caste commission and Article 338A describes scheduled tribe commission. Article 340, under Article 340, President of India is responsible to constitute a commission for investigation of the conditions of back, backward class. And art, under Article 337, There is provision for the educational grants in aid for Anglo Indian community. तो डियर फ्रेंड्स, हिंदी और अंग्रेजी दोनों में ही प्रश्न को आप सॉल्व करने में सक्षम रहे होंगे और डिफरेंट अदर फेसेट्स को भी आप भली-भांति प्रकार समझ रहे होंगे। आइए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। बड़ा ही शानदार प्रश्न है और इससे संबंधित दो प्रश्न दिए गए हैं। आगे एक और प्रश्न पूछा गया है। देखिए, यहां पर यह प्रश्न पूछा गया है कि वर्ष 2016 में निम्न में से किसको राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई है। Which one of the following has been recognized as national party in 2016? तो एक तो आईएनएलडी के विषय में पूछा गया है, एक अकाली दल के विषय में पूछा गया है, एक टीएमसी, एक एआईएडीएमके। डियर फ्रेंड्स, ये जो ऑप्शन दिए गए हैं इसमें से कोई भी दल, मतलब एक टीएमसी को छोड़कर, तृणमूल कांग्रेस को छोड़कर कोई भी दल राष्ट्रीय स्तर की दल नहीं है। वर्तमान में मैं 2021 के अनुसार बातचीत कर रहा हूं, वर्तमान में कुल मिलाकर 8 राष्ट्रीय दल हैं। एक तो देखिए बीएसपी है, बीजेपी है, इंडियन नेशनल कांग्रेस है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है, communist party of India Marxist है और टीएमसी भी आ गया। इसके अतिरिक्त एक एनसीपी है, दूसरा एनपीपी है। एक एनसीपी है और दूसरा एनपीपी है। बेसिकली जो पीए संगमा थे और शरद पवार दोनों कांग्रेस से अलग हुए। पीए संगमा लोकसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं। फिर बाद में दोनों ने अलग होकर के ये इन्होंने एनसीपी बना लिया और इन्होंने एनपीपी बना लिया। एक नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है और दूसरा, अ, नेशनल पीपल्स पार्टी है। तो कुल मिलाकर के इतने दल ही राष्ट्रीय राजनीतिक दल के रूप में है, बाकी सभी क्षेत्रीय दल हैं, राज्य स्तरीय दल हैं। अब प्रश्न यह उठता है कि किसी भी दल को राष्ट्रीय दल या क्षेत्रीय दल का दर्जा किस आधार पर दिया जाता है। तो इसके संबंध में चर्चा, एक दूसरा प्रश्न और भी पूछा गया है, उस वहां पर मैं इसके संबंध में चर्चा करूंगा कि क्या क्राइटेरिया है। एक दो प्रश्न के बाद ही वो प्रश्न हमारे सामने आ जाएगा। तो now it is clear that According to given option only TMC, that is Trinamool Congress, is only one national party. Now next question पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस विद्वान ने स्वतंत्रता के प्रारंभिक वर्षों की भारत की दलीय व्यवस्था का एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था के रूप में वर्णन किया है? Who among the following scholars described the party system prevailing in India in the early years of independence as one party dominant system? One party dominant system अर्थात वन पार्टी डोमिनेंट सिस्टम अर्थात एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था। तो देखिए इसमें बहुत सारे जो विद्वान हैं उनका नाम दिया गया है, लेकिन रजनी कोठारी जो है वो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था जो आरंभिक स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात व्यवस्था रही है, रजनी कोठारी एक कम्युनिस्ट स्कॉलर हैं जिन्होंने इंडिया टुडे नामक एक महत्वपूर्ण पुस्तक लिखी है। काफी एनालिटिकल, काफी बेहतरीन ये पुस्तक मानी जाती है। तो उसी पुस्तक में इंडिया टुडे में इन्होंने इस बात को डिस्क्राइब्ड किया कि जो भारतीय, भारत की जो बहुदलीय राजनीतिक व्यवस्था है वह वस्तुतः स्वतंत्रता प्राप्ति के इनिशियल ईयर्स में एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था रही है। और यह स्वाभाविक सी भी बात रही है, क्योंकि आप जानते हैं कि 1950 से लेकर 1975 तक ऑलमोस्ट सेंटर में तो सिंगल पार्टी डोमिनेंस ही रहा, या अगर मैं बेटर तरीके से कह सकूं तो 1950 to 1989 except 1978-79, two exception years, there was single dominance of only one party और सिंगल पार्टी डोमिनेंस। 1950 से लेकर 1989 तक 1978 और 79 के वर्ष के अपवाद को छोड़कर भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में एक दलीय प्रभुत्व ही रहा है। खैर, इतनी बातों को पूरा करने के पश्चात अब हम आगे बढ़ें।
और देखिए, मैं कह रहा था कि एक प्रश्न जो है, निम्नलिखित में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है? तो प्रश्न तो खैर बहुत इजी है, लेकिन इन्हीं प्रश्न में हम यह भी अध्ययन करने का प्रयास करें, जानने का प्रयास करें कि किसी भी दल को राष्ट्रीय राजनीतिक दल या क्षेत्रीय राजनीतिक दल या राज्य स्तरीय राजनीतिक दल का दर्जा निर्वाचन आयोग के द्वारा कैसे प्रदान किया जाता है। That means criteria क्या है? Who recognizes the political parties in India? इसका तो खैर बहुत सिंपल आंसर है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, अर्थात भारत का निर्वाचन आयोग भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है। एक बात यह भी ध्यान में रखने की जरूरत है कि यह जरूरी नहीं है कि कोई राजनीतिक दल बने और उसे निर्वाचन आयोग के द्वारा मान्यता प्राप्त करना आवश्यक हो, कोई जरूरी नहीं है। लेकिन यदि आप निर्वाचन आयोग के अंतर्गत पंजीकृत हो जाते हैं तो उसका बेनिफिट आपको कुछ मिलता है। खैर जो भी हो, अभी हम यहां पर यह देखें कि किसी भी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय राजनीतिक दल, राष्ट्रीय राजनीतिक दल होने का दर्जा कैसे मिलता है, क्या बेसिस है, क्या क्राइटेरिया है। तो पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा कि यदि कोई दल लोकसभा या विधानसभा चुनाव में चार राज्यों में 6% मत को प्राप्त करता है या चार सीट प्राप्त करता है, देखिए 6% कुल वैध मत का या चार सीट प्राप्त करता है लोकसभा या विधानसभा के चुनावों में, इन शॉर्ट में लिख रहा हूं, तो उसे राष्ट्रीय राजनीतिक दल के रूप में दर्जा दिया जा सकता है। दूसरी बात यह है कि यदि कोई दल लोकसभा में 2% सीट को जीत लेता है और यह 2% सीट तीन अलग-अलग राज्यों से है, मतलब 2% सीट लोकसभा का तीन अलग-अलग राज्यों से, तीन अलग अलग राज्यों से जीतता है तो वह राष्ट्रीय राजनीतिक दल है। और तीसरा सिंपल है कि यदि कोई दल चार राज्यों में राज्य स्तरीय दल या क्षेत्रीय दल का दर्जा प्राप्त कर लेता है तो भी उसे राष्ट्रीय राजनीतिक दल कहा जा सकता है। चार राज्यों में क्षेत्रीय राजनीतिक दल का दर्जा या राज्य स्तरीय राजनीतिक दल का दर्जा, ये तीन क्राइटेरिया है, इसको ध्यान में रखें। राज्य स्तरीय या क्षेत्रीय राजनीतिक दल का दर्जा कैसे मिलता है, तो सीधे सीधे ध्यान में रखिएगा कि विधानसभा के चुनाव में, अब यहां पर राज्य स्तरीय दल के विषय में बात कर रहे हैं, राज्य स्तरीय दल, तो पहला क्राइटेरिया है यदि किस, किसी भी दल को विधानसभा के चुनाव में या तो 6% कुल वैध मत का प्राप्त होता है या दो सीट वह जीतता है। देखिएगा, 6% मत या दो सीट प्राप्त करता है। संक्षेप में लिख रहा हूं, 6% कुल वैध मतों का, वैलिड वोट्स का 6% या 2 सीट्स, विधानसभा में दो सीट प्राप्त करता है। दूसरा, या 6% वह मत प्राप्त करता है, यह विधानसभा की मैं बात कर रहा हूं, 6% यह मत प्राप्त करता है या एक सीट लोकसभा का प्राप्त कर लेता है, लोकसभा का, तो भी उसे राज्य स्तरीय दल का दर्जा दिया जा सकता है। और तीसरा है कि या तो वह विधानसभा का 3% सीट जीत ले या 3 सीट जीत ले, इनमें से जो भी अधिक हो, इनमें से जो भी अधिक हो। विधानसभा के लिए होने वाले चुनाव में या तो वह विधानसभा के कुल सीटों की संख्या का 3% सीट जीते या कुल मिलाकर के 3 सीट जीते, इनमें से जो भी अधिक हो उसको जीत ले, तो उसे राज्य स्तरीय दल का दर्जा दिया जा सकता है। काफी महत्व की, काफी, काफी काम की इंफॉर्मेशंस हमने आपके साथ शेयर किया है, इसको जरूर से जरूर ध्यान में आपको रखना चाहिए। इसके पश्चात।
आगे आते हैं, एक बड़ा सामान्य सा प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस समिति या आयोग ने न्याय पंचायतों के गठन की सिफारिश की है। तो सीधे सीधे ध्यान में रखिएगा, अशोक मेहता समिति ने न्याय पंचायत के गठन की सिफारिश की थी। मान लीजिए कि किसी क्वेश्चन में अशोक मेहता समिति ना रहे तो अगर इसके स्थान पर लक्ष्मीमल या एल एम लक्ष्मीमल सिंघवी समिति रहे तो भी यह सही है। लक्ष्मी लक्ष्मीमल सिंघवी समिति ने भी न्याय पंचायत के गठन की सिफारिश की थी। 1986 में लक्ष्मीमल सिंघवी समिति का गठन हुआ था। अशोक मेहता समिति का गठन 1978 में हुआ था। अशोक मेहता समिति मूलतः चर्चा में रही, कई रिवॉल्यूशनरी रिकमेंडेशंस इस समिति ने की है। सबसे पहले तो इसने, इस समिति ने यह कहा कि पंचायतों के त्रिस्तरीय संरचना के स्थान पर हमें द्विस्तरीय पंचायती राज प्रणाली को अपनाना चाहिए, अर्थात ग्राम पंचायत को हमें समाप्त कर देना चाहिए और हमें सिर्फ गांव से ऊपर एक मंडल पंचायत हो और एक जिला पंचायत हो या जिला परिषद हो, उसको अपनाना चाहिए, उसी को रखना चाहिए, मतलब ग्राम पंचायत को समाप्त कर देना चाहिए। दूसरा, पंचायतों के चुनाव में राजनीतिक दलों को भी भाग लेने का अवसर मिलना चाहिए और पहली बार अनुसूचित जाति, जनजाति और महिलाओं के आरक्षण की बात को भी इन्होंने ही रखा था, या उन्हें प्रतिनिधित्व दिए जाने की बात को भी इन्होंने ही रखा था। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए एक्चुअली में जब भी आप डिफरेंट पंचायती राज समिति को पढ़ते हैं तो उनकी जो कुछ ऐसी अनुशंसाएं हैं जो किसी दूसरे समिति या आयोग ने नहीं दी है, उसको यदि आप ध्यान में रखते हैं तो आप डिफरेंशिएशंस कर पाएंगे कि डिफरेंट समिति ने जो रिकमेंडेशंस दिए हैं उनमें से विशेष क्या है। तो चलिए, इसके अलावा बलवंत राय मेहता समिति ने त्रिस्तरीय पंचायती राज की सिफारिश की है 1957 में। इस समिति का गठन सामुदायिक विकास कार्यक्रम या राष्ट्रीय विस्तार सेवा कार्यक्रम की समीक्षा करने के लिए किया गया था। जीवीके राव समिति 1985 में है और सरकारिया आयोग केंद्र राज्य संबंधों पर 1983 में बनाया गया था। इसके विषय में आप जानकारियों को इकट्ठा करें। वस्तुतः मैं बार-बार प्रश्नों को सॉल्व करने के तरीके के आधार पर आपको यह सजेस्ट करना चाह रहा हूं कि वस्तुतः रिवीजन का तरीका यह होना चाहिए कि इसमें से जितनी भी समिति है उन सभी समितियों को कब गठित किया गया, उसका मूलभूत विषय वस्तु क्या था, उसके रिकमेंडेशंस क्या थे, उन सभी के आधार पर रिवीजन कार्य को आप आगे बढ़ाएं। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एक बड़ा सामान्य सा प्रश्न है कि पंचायती राज व्यवस्था का निम्न में से किसमें उल्लेख है? तो हम जानते हैं कि इसका उल्लेख राज्य सूची के विषयों में किया गया है। देखिए, ऐसे प्रश्न बराबर पूछे जाते हैं कि ये विषय किस सूची का विषय है, वो विषय किस सूची का विषय है, वो विषय किस सूची का विषय है। और छात्र ऑफलाइन क्लास में भी या ऑनलाइन क्लास में भी इस बात को उठाते हैं कि सर केंद्र सूची या संघ सूची में 100 विषय है, राज्य सूची में 60 विषय है, समवर्ती सूची में 52 सब्जेक्ट्स हैं, इनको याद कैसे करें? बेटा इसको याद करने की जरूरत नहीं है, बल्कि एक बार ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है कि संघ सूची में यह विषय शामिल है और संघ सूची में विषयों की जो प्रकृति है उसके आधार पर आपको कॉन्सेप्चुलाइज करना है कि संघ सूची में ऐसे विषयों को शामिल किया गया है जिन पर राष्ट्रीय एकता और एकीकरण को प्राप्त करना अनिवार्य था, कंपलसरी था। राज्य सूची में ऐसे विषयों को स्वीकार किया गया है या स्थान दिया गया है या शामिल किया गया है जिन पर विभेदीकरण या विविधता को प्राप्त करना आवश्यक था, जबकि समवर्ती सूची में ऐसे विषयों को स्वीकार किया गया है या शामिल किया गया है जिस पर आवश्यकता अनुरूप, आवश्यकता के अनुसार एकता को भी प्राप्त किया जा सके या विविधीकरण को भी प्राप्त किया जा सके, यह वैकल्पिक हो। तो थोड़ा सा अपने कॉन्सेप्ट और अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने का प्रयास करो। तोता बनने का कोई फायदा नहीं है, रटोगे भूलोगे। एग्जामिनेशन हॉल में जब आप जाओगे तो एग्जामिनेशन के प्रेशर में जो रटा हुआ है वो भूल जाओगे, एग्जामिनेशन में सिर्फ कंफ्यूजन कंफ्यूजन नजर आएगा। आमिर खान की एक महत्वपूर्ण मूवी है तारे जमीन पर, उसको देखो, पता चलता है कि बच्चा जब प्रेशर में पढ़ता है तो अक्षर आपस में सब डेविएट करते हुए, नाचते हुए से नजर आते हैं, मिंगलिंग कर जाते हैं, आपस में सब घुल मिल जाते हैं। उसी तरह से एग्जामिनेशन के प्रेशर में ये डिफरेंट फैक्ट एंड फिगर्स आपस में घुल मिल जाते हैं और कंफ्यूजन हमें दे जाते हैं और हम धोखे का शिकार हो जाते हैं।
कॉन्सेप्ट को डेवलप करोगे, अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करोगे तो धोखे का शिकार नहीं होगे। एग्जामिनेशन का कितना भी प्रेशर रहेगा, वहां पर क्वेश्चन देखोगे और मुस्कुराओगे कि आंसर ये होगा, मुस्कुराओगे कि आंसर ये होगा। अगर कोई फैक्ट एंड फिगर्स से रिलेटेड बात पूछ भी लिया गया और आप भूल भी गए तो घबराने की जरूरत नहीं है। एलिमिनेशन प्रोसेस से आप उसे एलिमिनेट कर सकते हैं कि गलत क्या है। इसलिए indian polity जो एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, इसको थोड़ा टेक्निकल तरीके से पढ़ो, अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करते हुए पढ़ो, अपने कॉन्सेप्ट को डेवलप करते हुए पढ़ो। सिर्फ रटने पर ध्यान मत दो, पहले कॉन्सेप्ट को डेवलप करो और फिर डिफरेंट फैक्ट एंड फिगर्स उसी कॉन्सेप्ट के साथ ग्रेजुअली अटैच हो जाते हैं। Don't worry about it, anxiety मत लो, चिंता नहीं, चिंतन करो। आइए नेक्स्ट एस्पेक्ट को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यह प्रश्न पूछा गया है कि निम्नलिखित कार्यों में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है। मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, मतलब which of the following functions is not the concern of local self government. अब देखो यहां पर एक ऑप्शन दिया हुआ है मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, एक इसको पढ़ो। यदि पढ़ते हो पब्लिक हेल्थ, सैनिटेशन या पब्लिक यूटिलिटी सर्विसेज, अर्थात जन स्वास्थ्य, स्वच्छता का प्रबंध और जन उपयोगी सेवाएं, तो ये सब स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। लेकिन लोक व्यवस्था का अनुरक्षण अर्थात पुलिस, लोक व्यवस्था का अनुरक्षण कौन करेगा? पुलिस करेगा ना। तो ये राज्य सूची का विषय होगा या नहीं होगा? पब्लिक ऑर्डर कौन मेंटेन करेगा? तो लोक व्यवस्था एवं पुलिस राज्य सूची का विषय है। तो इसलिए कॉन्सेप्ट के आधार पर क्वेश्चन को इजीली अप्रोच कर सकते हो। अब आइए एक फैक्चुअल क्वेश्चन आपके साम, आपके सामने प्रस्तुत करते हैं और पीसीएस में ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। हालांकि प्रश्न बिल्कुल इजी है। निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अनुच्छेद पंचायतों में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों का आरक्षण करता है? तो सीटों के आरक्षण से संबंधित जो प्रावधान है वो ये है। अगर पंचायतों में आरक्षण पूछा गया है तो 243 डी, और अगर नगरपालिकाओं में आरक्षण पूछ लिया जाएगा नगर पालिकाओं में आरक्षण को पूछ लिया जाए तो यह 243 ना, ना मतलब टी। अब जहां तक 243 सी की बात है, तो यह पंचायतों की संरचना है, यह पंचायतों की संरचना है। अनुच्छेद 243 बी ये त्रिस्तरीय पंचायत है और अनुच्छेद 243 ए अर्थात ये ग्राम सभा की बात कहता है। तो थोड़ा सा जो भी इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हो पंचायत से संबंधित, जैसे राज्य निर्वाचन आयोग की स्थापना 243 के, तो ऐसी चीजों को थोड़ा सा ध्यान में रखना है आपको, कहीं कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। सेवा के अधिकार की अब अवधारणा प्रारंभ हुई थी, the concept of right to service originated in, तो ये सिंपल है, ये ग्रेट ब्रिटेन में। वस्तुतः सेवा के अधिकार की जो अवधारणा है ये सिटीजन चार्टर से जुड़ा हुआ है। वस्तुतः जॉन मेजर के समय, जॉन मेजर प्रधानमंत्री थे ब्रिटेन के, तो जॉन मेजर के समय अमेरिका में उपराष्ट्रपति अलगोर के समय और भारत में प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव और वित्त मंत्री मनमोहन सिंह के समय में सुधार के जो कार्यक्रम शुरू हुए, तो सेवा के अधिकार की जो अवधारणा है ये सिविल सेवाओं या जो पब्लिक सर्विसेज है उसकी गुणवत्ता में सुधार करने के लिए, उसकी क्षमता में सुधार करने के लिए और फिर सेवा प्रदान किए जाने की गुणवत्ता में सुधार किए जाने से संबंधित है। इसके अंतर्गत time bound delivery of services पर फोकस किया गया है। भारत में एमपी ने सर्वप्रथम 2010 में सेवा के अधिकार को अपनाया और फिर अगले ही साल एमपी भी महान राज्य है और बिहार भी महान राज्य है, तो एमपी के ठीक अगले ही साल बिहार ने भी सेवा के अधिकार को अपनाया। अर्थात यदि टाइम बॉन्ड सर्विस डिलीवरी नहीं हुई है तो जो संबंधित कर्मचारी है, जो सेवा उपलब्ध कराने के लिए जिम्मेदार है, उसको क्या दंड दिया जाएगा, उस पर क्या जुर्माना लगाया जाएगा, ताकि लोक सेवकों को समयबद्धता के आधार पर गुणवत्ता के साथ सेवाओं की सुपुर्दगी, सेवाओं को प्रदान किए जाने में सक्षम बनाया जा सके, जागरूक बनाया जा सके, सक्रिय बनाया जा सके। इस पर बल दिया गया। खैर, आइए अब एक लास्ट क्वेश्चन और भी है। समय की सीमा का पालन करते हुए थोड़ी, थोड़ा संक्षिप्त चर्चा और जहां पर कहीं डिटेल में चर्चा की आवश्यकता होती है उस डिटेल चर्चा को आपके समक्ष प्रस्तुत करने का मैं कार्य करता हूं। देखिए, एक बड़ा बेहतरीन यहां पर प्रश्न पूछा गया है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने किस वर्ष में न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था को अपनाया। तो देखिए, कॉलेजियम व्यवस्था को 1993 में अपनाया गया। वस्तुतः आर्टिकल 124(2 में यह बात कही गई है कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की जब नियुक्ति राष्ट्रपति करते रहेंगे तो वह उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय के जिन न्यायाधीशों से परामर्श करना आवश्यक समझें वह परामर्श करेंगे, लेकिन आवश्यक रूप से उन्हें भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श करना चाहिए। इस संदर्भ में 1982 में, जिसे हम प्रथम न्यायाधीश वाद या फर्स्ट जजेज केस कहते हैं, इसमें आर्टिकल 124(2 में जो कंसल्टेशन शब्द है, अर्थात परामर्श जो शब्द है, इसकी व्याख्या की गई और यह कहा गया कि परामर्श जो है वह बाध्यता नहीं है, अर्थात राष्ट्रपति परामर्श के अनुरूप कार्य करने के लिए बाध्य नहीं है। लेकिन 1993, जिसे हम कभी-कभी Supreme Court advocates versus Union of India case भी कह देते हैं या सेकंड जजेज केस भी कह देते हैं, उसमें आर्टिकल 124(2 के कंसल्टेशन वर्ड को बाइंडिंग बतला दिया गया।
अर्थात इसे बाध्यता बतला दिया गया। लेकिन यह कहा गया कि chief justice of India two senior most जजेज ऑफ सुप्रीम कोर्ट के साथ मिलकर के परामर्श देगा, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का जो परामर्श है वह वो प्रभावी होगा। 1998 जिसे हम, जिसके अंतर्गत राष्ट्रपति ने अनुच्छेद 143 में दी गई शक्तियों का प्रयोग करते हुए सर्वोच्च न्यायालय से इस मामले में परामर्श मांगा, जिसे हम कई बार तृतीय जजेज केस या थर्ड जजेज केस भी कह देते हैं, उसमें सर्वोच्च न्यायालय ने इस कॉलेजियम व्यवस्था को थोड़ा संतुलित और लोकतांत्रिक बनाया। पहली बात तो यह कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ साथ चार सीनियर मोस्ट जजेज ऑफ सुप्रीम कोर्ट को शामिल किया गया, पहली बात। दूसरी बात बतलाया गया कि कॉलेजियम में शामिल सभी जज, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और चार सीनियर मोस्ट जज मिलकर के अपना परामर्श राष्ट्रपति को देंगे, और इसमें से सभी जो जज हैं उनका जो मत है या परामर्श है वो एक दूसरे के समान है। मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को 1993 में जो वरीयता दी गई थी या प्राथमिकता दी गई थी उसको 1998 में समाप्त कर दिया गया, और यह कहा गया कि यदि कम से कम दो न्यायाधीशों ने कोई भिन्न राय व्यक्त की हो तो राष्ट्रपति उस व्यक्ति को न्यायाधीश नियुक्त नहीं करेगा और वह अपने स्वविवेक से न्यायाधीशों को नियुक्त कर सकता है। लेकिन कॉलेजियम व्यवस्था में आज तक कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या जजों के बीच कोई मतभेद हुआ नहीं। यद्यपि सरकार ने 2014 में इस व्यवस्था को थोड़ा तार्किक और थोड़ा विस्तृत बनाने के लिए नेशनल जजेज अपॉइंटमेंट कमीशन बनाया था, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ने इसे असंवैधानिक घोषित कर दिया गया। मुझे लगता है कि इस पूरे घटनाक्रम को पढ़ते हुए यदि आप अपने ओपिनियन को डेवलप करना चाहते हो तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 312(3 के अंतर्गत ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज की बात कही गई है, जो उच्च न्यायालयों में, उच्च न्यायालयों का मतलब है हाई कोर्ट या हायर कोर्ट में न्यायाधीशों के नियुक्ति, स्थानांतरण इत्यादि से संबंधित एक संवैधानिक आयोग होगा। तो मुझे लगता है कि कॉलेजियम सिस्टम की जो कमियाँ हैं उस पर हम लोग अलग से बातचीत करेंगे, मेंस एग्जामिनेशन के समय बातचीत करेंगे या जो हमारे कोर्सेज रहेंगे उसमें हम लोग चर्चा करेंगे।
या इंटरव्यू से सेशन में बातचीत करेंगे। अभी प्रारंभिक परीक्षा के स्तर पर आपको इतनी ही जानकारी आवश्यक है, लेकिन 312(3 में जो एक अन्य विकल्प हमारे पास उपलब्ध है उसको जरूर से जरूर ध्यान में रखें। ऐसे भी प्रारंभिक परीक्षा के लिए पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपसे पूछ सकता है कि ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विसेज का प्रावधान किस संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो आपको ध्यान में रखना है। अभी इतनी चर्चा के पश्चात हम लोग यहीं पर विराम लेते हैं। नेक्स्ट डे नेक्स्ट ईयर्स के क्वेश्चंस को आपके सामने मैं प्रस्तुत करूंगा और कैसे अध्ययन किया जाना चाहिए, हमारी रणनीति क्या हो, होनी चाहिए, इस पर थोड़ा सा हम और भी विस्तार से बातचीत करेंगे। आप सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद, ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा आशीर्वाद, ढेर सारा प्यार, ढेर सारा स्नेह, ताकि जल्द से जल्द आप अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में अग्रसर हो सकें और अपने मान सम्मान के साथ साथ अपने पूरे समाज, गुरुजनों के मान सम्मान को भी आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.